बीजेपी की जो पूरी मूवमेंट थी, राम मंदिर की, अयोध्या की मूवमेंट थी, शुरुआत आडवाणी जी ने की थी। रथ यात्रा हुई थी, नरेंद्र मोदी जी ने उस यात्रा में आडवाणी जी की मदद की थी। इनकी शुरुआत वहां हुई। उन्होंने राम मंदिर का इनॉग्रेशन किया। अयोध्या में कांग्रेस पार्टी ने, इंडिया गठबंधन ने इनको हराया है। तो अगला स्टेप क्या है? लिख के ले लो, लिख के ले लो, कांग्रेस पार्टी की जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और बीजेपी को गुजरात में जैसे हमने अयोध्या में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं। कौन हराएगा? हमारे लीडर हराएंगे, हमारे बब्बर शेर टाइगर हराएंगे। आपको डरना नहीं है। जो डर की भावना होती है ना, वो आप में नहीं है, उनमें है। जैसे इन्होंने हमारा ऑफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं। गुजरात को विजन देंगे और फिर चुनाव पूरा दम लगा के लड़ेंगे और यहां इनकी जो सरकार है उसको तोड़ के हटप परे कर देंगे। अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई, बीजेपी सामने नहीं खड़ी होगी।
Rahul Gandhi ने गुजरात में घुसकर ललकारा है बीजेपी के गढ़ में। उन्होंने खुला चैलेंज करते हुए कहा है कि लिख के ले लो, कांग्रेस पार्टी गुजरात में इनको हराने जा रही है। राहुल के इस आक्रामक तेवर से क्या मोदी शाह की बेचैनी बढ़ने वाली है? नमस्कार दोस्तों, the public express के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं Jitendra Yadav. Rahul Gandhi ने एक बार फिर से गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को हराने का खुला चैलेंज दिया है। राहुल गांधी ने कह दिया है कि लिख के ले लो, इस बार गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को हम हराने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने खुली चुनौती दी थी कुछ दिन पहले और यह कहा था कि गुजरात में बीजेपी को हम हरा देंगे और आपको गुजरात में हराएंगे, इस बार आप लिख के ले लो, आप आपको अपोजिशन इंडिया गठबंधन गुजरात में हराने जा रहा है। इसी अंदाज में गुजरात पहुंचकर राहुल गांधी एक बार फिर से अपनी बात को दोहरा रहे हैं। यानी कि राहुल गांधी पूरे कंफर्म हैं कि इस बार गुजरात में भाजपा को हराना है। राहुल गांधी शनिवार को गुजरात के दौरे पर गए थे, जब राहुल गांधी ने लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस को नफरत की राजनीति और हिंसा करने वाला कहा था, लेकिन भाजपा के I T cell ने, भाजपा के नेताओं ने और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके बयान को इस तरीके से पेश किया कि जैसे राहुल गांधी हिंदुओं को हिंसक बता रहे हैं, जबकि राहुल गांधी ने कहा था कि हिंदू हिंसक नहीं होते हैं, लेकिन भाजपा और आर एस एस जो खुद को हिंदू कहती है वो हिंसा फैलाती है। जब उनके इस बयान को का अधूरा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने गुजरात प्रदेश कांग्रेस समिति के दफ्तर में लगे पोस्टर पर कालिख पोत दी और साथ में विरोध में राहुल के मुस्लिम समर्थक होने का स्टिकर भी चिपका दिया। इस घटना के विरोध में जब कांग्रेस नेता उतरे तो भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के कार्यकर्ता अहमदाबाद के प्रदेश कार्यालय पर जमा हो गए। यहां पर भी काफी हंगामा हुआ और दोनों दलों के कार्यकर्ताओं के बीच जमकर झड़प हुई। अब राहुल गांधी प्रदेश कार्यालय के बाहर बीजेपी कार्यकर्ताओं से लड़ने वाले नेताओं और कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए गुजरात पहुंचे हैं। इसी दौरान राहुल गांधी ने कार्यकर्ताओं का हौसला बढ़ाते हुए यह बयान दिया। उन्होंने कहा कि हम बीजेपी को यहां उसी तरीके से हराएंगे जिस तरीके से अयोध्या में बीजेपी को हराया था। आपको बता रहा हूं, हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं। जो हमने कहा और लिख के ले लो, कांग्रेस पार्टी की जो आत्मा है वह गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और बीजेपी को गुजरात में जैसे हमने अयोध्या में हराया वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं। अहमदाबाद में राहुल गांधी ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि मैंने संसद में अयोध्या के सांसद से पूछा कि अयोध्या में क्यों हार गई बीजेपी, तो उन्होंने कहा कि अयोध्या के लोगों से जमीन छीनी गई थी, लोगों की दुकानों और घरों को तोड़ा गया था, उन्हें मुआवजा तक नहीं दिया गया। इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम पर किसानों की जमीन ली गई, आज तक मुआवजा नहीं दिया गया। इसके अलावा राम मंदिर के उद्घाटन में अयोध्या की जनता को नहीं बुलाया गया, इसलिए अयोध्या की जनता में गुस्सा था, उन्होंने बीजेपी को हरा दिया, हमारी जमीन छीनी गई, सरकार ने हमें मुआवजा नहीं दिया। दूसरी बात, अयोध्या का इंटरनेशनल एयरपोर्ट एयरपोर्ट की जमीन अयोध्या के किसानों की गई, आज तक उनको मुआवजा नहीं मिला। तीसरी बात इन्होंने बताई मुझे, तीसरी बात राहुल जी, अयोध्या की जनता को बहुत गुस्सा आया जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के इनॉग्रेशन में अयोध्या का एक भी व्यक्ति नहीं था। यह कारण थे, मगर आपको यह कहानी क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो मूवमेंट आडवाणी जी ने चालू की थी उस मूवमेंट का जो सेंटर था अयोध्या, उस मूवमेंट की इंडिया गठबंधन ने अयोध्या में हार हरा दिया है। इसके साथ ही राहुल गांधी ने वाराणसी का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि वाराणसी में हमसे छोटी सी गलती हो गई, वरना हम वहां भी जीत जाते। पीएम मोदी के एक लाख वोटों से जीतने का मतलब है कि मुश्किल से जान बची है। दोस्तों, राहुल गांधी ने यह भी कहा कि जैसे बीजेपी ने अहमदाबाद में हमारे ऑफिस को तोड़ा है, वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने वाले हैं। अगले चुनाव में हम उन्हें हराएंगे। हम पिछले चुनाव में बीजेपी से ठीक से नहीं लड़ पाए थे। उससे पहले दो हज़ार सत्रह के चुनाव में तीन महीने में हमने मेहनत की थी और अच्छे नतीजे आए थे। हम फिनिश लाइन तक पहुंच गए थे। अभी गुजरात में पचास परसेंट लोग ही मानते हैं कि गुजरात में कांग्रेस जीत सकती है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि बाकी के जो पचास परसेंट नहीं मान रहे हैं उन्हें मना लो तो कांग्रेस जीत जाएगी। आपने इतने सालों में बहुत लाठियां खाई है, अब बहुत हो गया। हम इन्हें सबक सिखाना चाहते हैं, इन्हें हराना है। और राहुल ने यह भी कहा कि हम इनसे लड़ेंगे नहीं, इनसे हम इन्हें मोहब्बत से हराएंगे। दरअसल दोस्तों, राहुल ने ये जो बयान दिया उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है। उत्तर प्रदेश की अयोध्या लोकसभा सीट पर भाजपा का गढ़ माना जाता है, लेकिन वहां पर इंडिया गठबंधन की जीत हुई। भाजपा इस सीट को जीतने में कामयाब नहीं हो पाई। इस तरीके से गुजरात भी भाजपा का गढ़ माना जाता है। भाजपा के इस मजबूत किले को कांग्रेस भेदने में कामयाब नहीं हो पा रही है। हालांकि लोकसभा चुनाव के नतीजों, खासकर फैजाबाद लोकसभा सीट के नेताओं ने कांग्रेस और विपक्षी दलों में एक नई जान फूंक दी है। गुजरात में राहुल गांधी ने जब अयोध्या सीट का जिक्र किया तो उसके यही मायने निकले कि जिस तरीके से इंडिया गठबंधन ने अयोध्या में भाजपा को हराया है, ठीक उसी तरीके से विधानसभा चुनाव में गुजरात में भी भाजपा को हरा देंगे। हालांकि गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए अभी समय बचा हुआ है, दो हज़ार सत्ताईस में चुनाव होंगे। ऐसे में गुजरात में राहुल गांधी का यह दावा कितना सही साबित होता है, यह देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। राहुल गांधी के दावे को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर बताएं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक तथा शेयर करें। अन्य खबरों के लिए देखते रहिए the public express का डिजिटल प्लेटफॉर्म। धन्यवाद।